foodie parivaar में आज हम बनाएँगे स्वादिष्ट instant handvo. ये काफ़ी healthy है और अपने आप में एक कंप्लीट मील है। इसे आप खाने में भी बना सकते हैं या फिर शाम के स्नैक्स के लिए। चलिए शुरू करते हैं handvo बनाना। सबसे पहले एक बोल में लेंगे एक कप sooji या rava और एक कप besan. अब इसमें डालेंगे एक कप दही और अच्छे से मिक्स कर देंगे। ध्यान रहे कि इसमें कोई लम्प्स ना हो। अब इसमें हम डालेंगे एक चौथाई टीस्पून haldi powder, एक टीस्पून dhania powder, एक टीस्पून laal mirchi powder, आधा टीस्पून jeera और थोड़े से तिल। सारे मसालों को अच्छे से मिला देंगे। Handvo का मिश्रण थोड़ा गाढ़ा लग रहा है, इसलिए हम थोड़ा सा पानी मिला देंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप हरी shimla mirchi, एक कप कद्दूकस की हुई गाजर और स्वाद अनुसार नमक। इसी के साथ हम इसमें एक कप कोई भी हरी पत्ती भी डाल देंगे इसे और healthy बनाने के लिए। फिर डालेंगे एक बारीक कटी हुई hari mirchi और थोड़ा ताज़ा हरा dhania. Handvo में एक अच्छी सी क्रंच और बाइट के लिए अब हम इसमें एक चौथाई कप भुनी हुई मूंगफली भी डालेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला दे। बैटर की सही कंसिस्टेंसी के लिए हम थोड़ा सा और पानी डालेंगे। कुछ ऐसा होना चाहिए handvo का घोल। इसे अब हम 15 से 20 मिनट रेस्ट करने के लिए रख देंगे। 15 मिनट हो चुके हैं। अब डालेंगे दो छोटे चम्मच नींबू का रस। अगर आपका दही खट्टा हो तो आप नींबू को स्किप भी कर सकते हैं। फिर डालेंगे आधा टीस्पून बेकिंग सोडा और अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप देख सकते हैं कि बैटर थोड़ा फूल चुका है। इसे अब हम तुरंत यूज़ कर लेंगे। एक मोटे तले के पैन में हम तीन टेबलस्पून तेल गरम करेंगे। फिर एक चौथाई टीस्पून सरसों या राई डालेंगे और इसे तड़कने देंगे। अब एक चौथाई टीस्पून jeera डालेंगे और इसी के साथ थोड़ा सा सफ़ेद तिल भी डाल देंगे। अब हम इसमें handvo का घोल डालेंगे। ऐसी और मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए foodie parivaar को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन भी दबा दें। इसे थोड़ा सा इवनली स्प्रेड कर देंगे। अब हम handvo को ढककर धीमी आंच पे पकाएँगे 12 से 15 मिनट के लिए। आप अपने पैन या कढ़ाई के थिकनेस के हिसाब से भी टाइमिंग को एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास हमारे लिए कोई सुझाव हो या आपको हमारी recipe फॉलो करने में कोई परेशानी होती हो तो हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना।
करीबन 12 मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कि साइड में हल्का ब्राउन कलर आ गया है। इसे अब हम फ्लिप करके दूसरी साइड पे भी पकाएंगे। Handvo को एक प्लेट या थाली में फ्लिप कर देंगे। अब इसी पैन में हम एक टेबलस्पून तेल गरम करेंगे। फिर थोड़ा सरसों और jeera डालेंगे। जब ये दोनों तड़क जाए, फिर हम इसमें थोड़ा तिल, कड़ी पत्ते और ताज़ा हरा dhania भी डाल देंगे। अब हम handvo को ध्यान से वापस पैन में डालेंगे। देखिए कितने अच्छे से handvo का एक साइड पक चुका है। अब हम फिर से इसे ढककर 8 से 10 मिनट के लिए धीमी आंच पे पकाएंगे। करीबन 8 मिनट हो चुके हैं। चलिए handvo को फ्लिप करके चेक करते हैं। देखिए कितने अच्छे से handvo पककर तैयार हो गया है। इसे गर्मा-गर्म परोसे और handvo की recipe पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दे।